मैंने यहाँ बताया था कि आप इसको ठीक से देख लो। ये वाला जो रीजन होता है, ये वाला जो क्षेत्र होता है, वो आइस को बताता है, वाटर के सॉलिड फेस को बताता है। ये वाला जो रीजन होता है, ये वाटर यानी लिक्विड फेस को बताता है। और ये वाला जो क्षेत्र होता है, ये वाला जो रीजन होता है, ये वेपर फेस को बताता है, गैसियस स्टेट को बताता है, इधर वाटर वेपर के फॉर्म में रहता है। ठीक है, ये एक पॉइंट जो वो आपके ट्रिपल पॉइंट को बताता है, जहाँ पे आपका आइस का फेज भी है, लिक्विड का फेज भी है और गैसियस फेज भी है। इसी को बोलते हैं हम लोग ट्रिपल पॉइंट। क्या बोलते हैं? ट्रिपल पॉइंट, जिसका टेम्परेचर ऐसे लिखा गया जीरो पॉइंट जीरो वन और इंटू ये डिग्री सेल्सियस में, ध्यान रखना ये डिग्री सेल्सियस में। और यहाँ प्रेशर जो लिखा गया है किलो पास्कल में लिखा गया है। प्रेशर का एसआई यूनिट होता है पास्कल। इधर कैल्विन में आप चेंज भी कर सकते हो, रिलेशन आपको पता है। तो सबसे पहला पॉइंट मैंने आपको समझाया था कि फेज डायग्राम को समझते कैसे हैं। तो मैंने बोला था कि अगर आपके पास मान लो इस तरह का ये फेज डायग्राम है, इस वाले एक्सिस पे टेम्परेचर है, इस वाले एक्सिस पे प्रेशर है, और ये हम लोगों का कुछ फेज डायग्राम होता है वाटर का, ऐसे कुछ। तो ये रीजन सॉलिड को बताता है, ये लिक्विड को और ये गैस को। तो मैंने ये बताया था कि अगर एक पर्टिकुलर प्रेशर पे बात करें, खास प्रेशर पे बात करें, और मैं पूछूं कि जो हमारा एच टू ओ है वो सॉलिड फेज में है कि लिक्विड फेज में है कि गैसियस फेज में है, इस प्रेशर अगर पी वन पर मैं पूछ रहा हूँ तो नहीं बता सकते, क्योंकि प्रेशर के करस्पॉन्डिंग आपको टेम्परेचर भी बताने पड़ेंगे कि भैया अगर प्रेशर आप इतना कह रहे हो तो उस टाइम पे ये बताओ कि उसका टेम्परेचर क्या है, है कि नहीं। तो प्रेशर और टेम्परेचर के कॉम्बिनेशन से आप बता पाएंगे कि कोई भी जो मटेरियल होता है, कोई जो सब्सटेंस होता है, इतने प्रेशर और इतने टेम्परेचर पे वो किस फेज में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि दोनों ही इस बात के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं उसके फेज के लिए, प्रेशर और टेम्परेचर। तो मैंने बताया था कि जैसे इसे कैसे समझ सकते हो, तो अगर आप कोई इसी प्रेशर के किसी पॉइंट, ये जो लाइन मैंने खींचा, इस पर आप एक पॉइंट ले लो और यहाँ से ऐसे परपेंडिकुलर इधर से खींचो, तो इस टेम्परेचर, अगर मैं बोलूँ यहाँ टेम्परेचर टी वन है, तो टेम्परेचर टी वन और प्रेशर पी वन पर जो है वो कौन से फेज में है, सॉलिड फेज में। वही सब्सटेंस उसी प्रेशर, लेकिन टेम्परेचर अगर बदल दिया गया, वो भी हाई कर दिया गया, इधर आओगे तो वैल्यू बढ़ेगा, तो ज़्यादा टेम्परेचर है ये। तो टी टू उसी प्रेशर पी वन लेकिन टेम्परेचर टी टू पर वही चीज़, वही वाटर आपको लिक्विड फेज में मिलेगा। फिर इधर आप वैसे ही सोच सकते हो कि एक अलग टेम्परेचर टी थ्री पर ये गैसियस फेज में मिलेगा। तो ये मैंने पहला आपको समझाया था। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं। इसमें थोड़ा सा मैं नामकरण कर देता हूँ, यहाँ पे मैं नामकरण करने वाला हूँ। ये जो पॉइंट है ना, ये वाला जो पॉइंट है हम लोगों का, ये जो जहाँ पे ट्रिपल पॉइंट है, इस ट्रिपल पॉइंट को हम लोग दिखाने वाले हैं ओ से। किसे दिखाने वाले हैं? ओ से। यहाँ मैं लिखने वाला हूँ ए, देख लेता हूँ अगर कुछ इधर उधर हो जाएगा तो मैं चेंज भी कर दूंगा। ये कर लेता हूँ बी और ये कर लेता हूँ मैं सी, ठीक है।
तो इसका जो है सो कि ये यहाँ था ना, यहाँ पे है, तो हम लोगों का भी वही रहना चाहिए। यहाँ पर ए कर लिया जाए कि मैंने बोर्ड पर बना करके ये किया था, फोटो खींच के डाला था, यहाँ ए बी कर लेते हैं। अब चलो, मतलब नोटेशन आप कुछ भी रख सकते हो, लेकिन मैंने जो यहाँ पे लैंग्वेज लिखा है ना उसके अकॉर्डिंग आपको नोटेशन यहाँ पे करने हैं। आप यहाँ पर तो देख सकते हो, ऐसा थोड़ी ना है कि कहाँ कहाँ ए लिखना है कहाँ बी लिखना है। यहाँ तो बी लिखा हुआ है, यहाँ ए लिखा है, यहाँ डी लिखा है, यहाँ सी लिखा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आप जो भी अल्फ़ाबेट यूज़ करना चाहो कर सकते हो, इससे मत घबरा जाना आप, कोई इधर उधर की बात नहीं। यहाँ पे इस टर्म में आपको देखो ओ ए दिखेगा, ओ बी दिखेगा, ओ सी दिखेगा, तो फिर आप कंफ्यूज ना हो जाए, इसलिए मैं वैसा डायग्राम की बात कर रहा हूँ। जब मैं ओ ए बोलूँगा तो आप इसको सोचोगे, ओ बी बोलूँगा इसको देखोगे, ओ सी बोलूँगा इसको देखोगे आप, ठीक है। चलो अब पढ़ते हैं ये वाला सेकंड वाला टर्म क्या कह रहा है। ओ ए कर्व यानी जो ओ ए वाला ग्राफ है टेल्स अस, हमें क्या बताता है, क्या कह रहा है about variation of boiling point with pressure. मतलब ये जो हमारा कर्व है, ये वाला ओ ए, ये वाला, ये टेम्परेचर और प्रेशर के साथ जो हमारा सब्सटेंस है, जो वाटर है, उसके बॉइलिंग पॉइंट के वेरिएशन को बताता है। ध्यान से सुनना, आपको अभी अभी मैंने ये समझाया था कि इस टेम्परेचर टी वन पे और इस प्रेशर पे ये सॉलिड फेज में है, इस टेम्परेचर टी टू पर और ये प्रेशर वही रहा तो ये लिक्विड फेज में है। लेकिन सवाल ये है कि अगर मैं वही प्रेशर रखूं लेकिन इस इस पॉइंट के लिए मैं इस टेम्परेचर पे आपसे पूछूं तो अब बताओ मेरे को ये लिक्विड में है या गैस में है। तो मैंने तो ये कर्व पे लिया, ये लिक्विड से भी टच कर रहा है, और इसका क्या मतलब है कि इस टेम्परेचर पे जो आपका सब्सटेंस है वो लिक्विड फेज में भी है और गैसियस फेज में। अरे बोलो हाँ यार, तो आप याद करो, आप कोई भी चीज़ जब गर्म करते हो और जब वो बॉयल करता है, जब वो उबलता है, जिसको बॉइलिंग पॉइंट होती है, तो वो टेम्परेचर पे क्या होता है, उसका लिक्विड फेज भी होता है और गैसियस फेज भी होता है। तो कहीं ना कहीं ये जो पॉइंट है वो क्या बता रहा है, बॉइलिंग पॉइंट को बता रहा है। क्या बता रहा है, बॉइलिंग पॉइंट, यानी क्वथनांक को बता रहा है कि कितना टेम्परेचर पे वो उबल रहा है, ठीक है। लेकिन ये बॉइलिंग पॉइंट चेंज भी होता है, बॉइलिंग पॉइंट चेंज भी हो जाता है। आप याद करो, बहुत अच्छे से आप पढ़े हो, मुझे पता है। हम लोग जब प्योर वाटर लिया करते थे, ऊपर से वन एटीएम का प्रेशर लगा लगाया करते थे, तो प्योर वाटर का जो अंदर से वेपर प्रेशर था 373 केल्विन पे कितना होता था, वन एटीएम का। अब याद करो कि अगर हम लोग ऊपर का प्रेशर अगर बढ़ा दें, ठीक है, ऊपर का प्रेशर क्या कर दें, बढ़ा दें, तो जैसे ही ऊपर का प्रेशर हम लोग बढ़ाया करते थे तो जो थोड़ा सा वेपर्स था वो भी लिक्विड में कन्वर्ट कर जाता था।
फिर हमको क्या करना पड़ेगा, अगर हमको प्रेशर हमने बढ़ा दिया और हम चाहते हैं कि फिर से वो बॉयल होना शुरू हो जाए, तो अंदर हीट करके इसके टेम्परेचर को बढ़ाना पड़ेगा, तब जाके इस, इसका वेपर प्रेशर बढ़ेगा। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर मैं एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ा दूं, थोड़ा सा ये समझना, इस एक्सिस को थोड़ा एक्सटर्नल प्रेशर की तरह ट्रीट करना, ये एक्सटर्नल प्रेशर होता ही है, लेकिन ये वेपर प्रेशर भी बताएगा, थोड़ी देर में आते हैं उस पर, लेकिन ये एक्सटर्नल प्रेशर है। अब मान लो मैंने प्रेशर P1 से P2 कर दिया, यहाँ आ गए, तो प्रेशर इस एक्सिस पे बढ़ते जाएगा ऊपर की तरफ। अब जरा यहाँ से इसके कोरस्पॉन्डिंग लाइन ड्रॉ करो, ध्यान से देखो, जैसे ही इस वाले कर्व पे आओगे ना, इस पॉइंट पे, ये देखो टेम्परेचर भी क्या हो गया, आगे आ गया, आ गया। तो क्या बता रहा है कि भैया अगर आपने प्रेशर बढ़ा दो, अगर आप बढ़ा दोगे उस वाटर के ऊपर, एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ा दोगे, तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्योंकि अब प्रेशर अगर आपने बढ़ा दिया तो ये ध्यान से देखो, प्रेशर आपने बढ़ा दिया तो इस टेम्परेचर पे, अब इस टेम्परेचर पे वो लिक्विड और गैस नहीं मिल रहा है, इस टेम्परेचर पे लिक्विड और गैस मिल रहा है। क्योंकि ध्यान से सोचो, अगर आपने प्रेशर बढ़ाया तो जो आपने टेम्परेचर लिया था, ओए, ये कहा, जो आपने टेम्परेचर लिया था उसी को थोड़ा सा ऊपर बढ़ाओ ना, दिख जाएगा। देखो एक बड़ी अच्छी चीज दिखेगी कि अगर आपने प्रेशर बढ़ा दिया, मतलब पिस्टन से अधिक से प्रेशर दे रहे हो, लेकिन टेम्परेचर चेंज आपने नहीं किया, तो ध्यान से देखो अब वही चीज जो लिक्विड और गैस दोनों में दिख रहा था इस प्रेशर पे, प्रेशर बढ़ाने के बाद वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ दिख रहा है, प्रेशर आपने बढ़ाया लेकिन टेम्परेचर वही रखो, देखो क्या दिखेगा लिक्विड फेज में। समझो, रीड करो इसको, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है ये। तो अब क्या करना पड़ेगा, अब क्या करना पड़ेगा, तो दूसरा तरीका है कि एक्सटर्नल प्रेशर लो कर दो। नहीं, एक्सटर्नल प्रेशर लो करना, लो करने के लिए थोड़ी ना हमने बढ़ाया है, हमने लो करने के लिए तो बढ़ाया नहीं। तो हम क्या करेंगे, दूसरा तरीका हमारे पास क्या है, हम टेम्परेचर को बढ़ा देते हैं। तो अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो जैसे ही इधर आएंगे तो इसके करस्पॉन्डिंग इस प्रेशर पे इधर एक टेम्परेचर हमारा मिल जाएगा, जहां पे फिर से वापस क्या होगा, लिक्विड फेज और वेपर फेज हमको आया बात समझ में। तो क्या होगा, अगर एक्सटर्नल प्रेशर आप बढ़ाओगे जैसे जैसे, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, बढ़ते जाएगा। समझ आया बात? ऐसे ही सोचो, प्रेशर अगर घटाओगे तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, टेम्परेचर घटते जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है, सिंपल सा कहानी है। तो ये जो कर्व है, ये वाला जो ग्राफ है, ये क्या बताता है, ये बताता है कि O A curve tells, uh, tells us about variation of boiling point. ये बॉइलिंग पॉइंट का जो परिवर्तन है, क्वथनांक का जो परिवर्तन है प्रेशर और टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग, उसको हमको बता रहा है। कौन सा, ओ ए कर्व। क्लियर है? आई बात समझ में कि प्रेशर के साथ जैसे जैसे प्रेशर चेंज हो रहा है ना, इस पे और भी लाइन आप ड्रॉ करके देख सकते हो ना, ठीक है। आपसे किसी ने पूछा कि बताओ इस प्रेशर पे बॉइलिंग पॉइंट क्या है, प्रेशर अगर मैं ये ले लूं तो बॉइलिंग पॉइंट क्या है, यहाँ पे आ जाएगा। प्रेशर हमने ये कर दिया और कम कर दिया, बॉइलिंग पॉइंट कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। प्रेशर आप यहाँ कर दोगे, बॉइलिंग पॉइंट कहाँ चला जाएगा, यहाँ आ जाएगा। प्रेशर बढ़ाओगे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, प्रेशर कम करोगे बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। सही बात समझ में, कोई दिक्कत? आगे बढ़े, ठीक।
चलो फिर से वापस आते हैं, ये पढ़ते हैं। तीसरा, OB curve tells us about variation of melting point with pressure. जो ओबी है वो मेल्टिंग पॉइंट को बता रहा है, ध्यान से देखना, ये जो ओबी है कहाँ था, फिर से एक बार बना लो। टेम्परेचर, ये हम लोगों का प्रेशर, ये कुछ ऐसा था, ये हम लोगों का ओ, इधर कौन सा था सी, यहाँ पर ए, यहाँ पर ये जो ओबी कर्व है ये प्रेशर के साथ हमको क्या बता रहा है, वेरिएशन ऑफ मेल्टिंग पॉइंट। क्यों भाई मेल्टिंग पॉइंट? मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, जिस टेम्परेचर पे कोई सॉलिड से लिक्विड फेज में जाता है। अब ध्यान से देखो ये कौन से फेज को बता रहा था, ये वाला रीजन सॉलिड फेज को, ये वाला क्षेत्र, ये वाला रीजन किस फेज को बता रहा था, लिक्विड फेज को बता रहा था। तो अगर मैं पूछूं कि इस पॉइंट पर, अगर ध्यान से देखना और बताना मेरे को कि अगर मैं यहाँ पे एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की बात करूँ, इस टेम्परेचर पे और इस प्रेशर पे मैं आपसे पूछूँ कि बताओ ये जो पॉइंट बता रहा है वो जो वाटर है किस फेज में, एच टू ओ कौन से फेज में, तो सॉलिड में भी और लिक्विड में। यानी ये जो टेम्परेचर है ये इसका क्या है, मेल्टिंग पॉइंट है। क्या है इसका, मेल्टिंग पॉइंट है। ठीक है, कोई दिक्कत? अच्छा अब सोचो इसके फिर किसी दूसरे पॉइंट को आप ले लो, यहाँ पे ऊपर वाला पॉइंट ले लो, तो क्या होगा, जैसे ही यहाँ पे आप इधर आ जाओगे, जैसे प्रेशर हमने बढ़ा दिया तो प्रेशर बढ़ा दोगे तो क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट पीछे आ रहा है कि आगे जा रहा है, बताओ बताओ। बहुत ही कम उधर जाने वाला है, अगर सही से लेके आओगे तो बहुत ही उधर कम शिफ्ट होगा, मेल्टिंग पॉइंट में जो चेंज आएगा बहुत ही कम चेंज आएगा, सही बात समझ में, लेकिन फिर भी एज ए कम हो जाएगा। और अगर प्रेशर बढ़ाओगे तो क्या होगा, ये थोड़ा और शिफ्ट हो जाएगा। अगर प्रेशर कम करते हो तो क्या होगा, इधर आ जाएगा, और प्रेशर कम करोगे इधर आ जाएगा। ये बात समझ में? तो जैसे ये वाला कर्व बताता है बॉइलिंग पॉइंट को, ये बताता है मेल्टिंग पॉइंट को कि इतना प्रेशर पर, इस प्रेशर पर उसका जो है मेल्टिंग पॉइंट इतना है। प्रेशर ज़्यादा होगा तो मेल्टिंग पॉइंट घटेगा, प्रेशर कम होगा तो मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा। सही बात समझ में? कोई दिक्कत? तो A B curve basically melting point को बताता है, सॉरी ओ बी कर्व। ओसी की बात कर लेते हैं। ओसी कर्व टेल्स अस, ये हमें क्या बताता है, about variation of sublimation point. ऊर्ध्वापातन समझते हो, जिस पर कोई क्या बोलते हैं डायरेक्टली वो ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में, सॉलिड टू गैस। जैसे आपने पढ़ा होगा ना कि वो जैसे अगरबत्ती मोमबत्ती ये सब जलता है, सीधे सॉलिड से गैस में चला जाता है ना, इसका ठोस से पहले द्रव में परिवर्तन नहीं होता, द्रव में से गैस में नहीं जाता, सीधे सॉलिड से वो गैस। कपूर अपूर अपने जलाते हुए देखा होगा, तो सीधे वो ठोस में रहता है, जलता है, सीधे गैस में कन्वर्ट कर जाता है पूरा का पूरा। तो वही चीज़ है। तो उसका एक सब्लिमेशन पॉइंट है विद प्रेशर। तो वैसे ही ये वाला जो होगा हम लोगों का ओसी जो दिख रहा है, ये अगर ओसी को पकड़ो, ये वाला ये वाला जो कर्व है इसको अगर आप पकड़ लो, तो इसके जो पॉइंट्स है वो हमें क्या बताएंगे। इस पे अगर कोई पॉइंट मैं ले लूँ यहाँ पे, ठीक है, तो इस प्रेशर पे इसका सब्लिमेशन पॉइंट ये रहा, S B, sublimation point S P, हम्म, ठीक है, सुपरिटेंडेंट पुलिस ऑफिसर, ठीक है, समझ में आया। इसके बाद क्या होगा, जैसे ही हमने क्या करा, प्रेशर अगर बढ़ा दिया तो देखो क्या होगा, ये सब्लिमेशन पॉइंट क्या हो गया, बढ़ गया। सोच के देखो, खुद ही सोचो, थोड़ा दिमाग फील भी करना चाहिए, पढ़ने मैथमेटिकल या ग्राफ को बस समझने टाइप से बस नहीं छोड़ दो। सोचो ना कि कोई चीज़ ठोस से गैस में जा रहा है, अब प्रेशर तुम बढ़ा दोगे तो फिर क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर हाई करना पड़ेगा, और ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा, और ज़्यादा हीट देना पड़ेगा, तभी तो फिर वो सॉलिड से वेपर में जाएगा। बेचारा सॉलिड से वेपर में जा रहा था किसी टेम्परेचर पे, इस प्रेशर पे वो जा रहा था, सब्लिमेशन पॉइंट ये था, आपने प्रेशर को बढ़ा दिया, हाई कर दिया, ले अब प्रेशर धीरे दबा दोगे बेचारा वो क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। लेकिन अब उसी प्रेशर हाई पे जो आपने हाई करके रखा है और हीट दे दो, क्या होगा, अब उसी प्रेशर पे फिर से एक टाइम आएगा जब सब्लिमेशन होने लगेगा, ऊर्ध्वपातन होने लगेगा, तो टेम्परेचर तो बढ़ाने पड़ेंगे, सब्लिमेशन पॉइंट क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा। ये कुछ समझ आता है, ठीक है। तो ये चीज हम लोगों को ध्यान रखना है कि ये वाला जो कर्व है ये सब्लिमेशन पॉइंट को बताता है। और एक चीज फर्क देखोगे ना तो इस ओबी का ओसी और ओए के साथ थोड़ा सा डिफरेंस दिखेगा कि जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाओगे ना तो सब्लिमेशन पॉइंट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जैसे जैसे हम लोगों का यहाँ पे ये प्रेशर बढ़ रहा है ना तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ रहा है, लेकिन जैसे जैसे प्रेशर बढ़ रहा है ना मेल्टिंग पॉइंट घट रहा है, ये नहीं बढ़ रहा है। ये बात आपको समझ में आ रहा है? ये कर्व कैसा था, बिल्कुल स्ट्रेट नहीं था, इधर नहीं था, ऐसे है। ये बात आपको समझ में आ रही है? तो प्रेशर इसमें कम करोगे तो क्या होगा, प्रेशर अगर आप कम करोगे तो क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट उसका ज्यादा होगा। मेल्टिंग पॉइंट अगर प्रेशर कम करोगे, जितना नीचे आओगे उतना ही ये पॉइंट इधर मिलेगा, जितना ही ऊपर जाओगे उतना ही पॉइंट उधर जाएगा। आराम आराम से, कोई हड़बड़ी नहीं है, ठीक है। समझ आया? आगे बढ़े, ठीक है। चलो, तो ये जो लाइन्स है आपको समझ में आ गए, थोड़ा सा आप लिख लीजिए, मैं हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ, लिखना जरा। कर्व को हम लोग वक्र कह सकते हैं या आप ग्राफ की कह सकते हो। ओ ए वक्र दाब के साथ क्वथनांक के दाब के साथ, यानी प्रेशर के साथ, हाँ बोलिए, वो कल हो गया था, पहला वाला मैंने कर दिया था। ओए वक्र दाब के साथ क्वथनांक के परिवर्तन को बताता है। ओबी वक्र दाब के साथ, दाब के साथ मेल्टिंग पॉइंट यानी क्या बोलेंगे, गलनांक। ओबी वक्र दाब के साथ गलनांक के परिवर्तन को बताता है। और लास्ट ओसी वक्र दाब के साथ ऊर्ध्वापातन ऊर्ध्वापातन बिंदु के परिवर्तन को बताता है। तो नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। तो पहले इनके लिए एक ग्राफ आप ड्रॉ कर लो पहले, क्या कहानी रहेगी इनकी भाई। इधर हो गया ना ये, बोलो नहीं बोलोगे आप लोग? कौन सा अलग है क्या? हाँ हाँ, नहीं तो इन तीनों का ग्राफ एक ही साथ बनाना है ना। अरे मैं समझा रहा हूँ, गजब हाल है, मुझे पता है, वेट कर लो थोड़ा सा। चलो ये लिख लिया ना आपने, क्योंकि मैं इसको मैं हटा रहा हूँ और यहीं पे मैं ग्राफ को बनाने वाला हूँ। भरोसे का ज़माना नहीं रहा। चलो तो यहाँ पे जो है सो कि हम लोगों का जो ग्राफ है वो कुछ ऐसे था।
ये है, ये कौन से रीजन को बताता है? सॉलिड। ये कौन सा? लिक्विड। और ये कौन सा? गैस। ठीक है, चलो आपको क्या करना है, देखो मेरे पास तो एज ए कलर है, मैं उसका इस्तेमाल कर लेता हूँ, आप भी कर सकते हो, नो डाउट, नहीं कर सकते ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ उसके लिए आपके पास वो पेन होने चाहिए। तो मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ कि देखो ये जो ग्राफ है, सुनना पहले, बड़ा बोलते रहते हो, ये क्या बता रहा है बताओ। ये जो मैंने दोनों पॉइंट रेड वाले लिए, इससे आपको क्या समझ में आ रहा है बताओ। यहाँ मैं लिखने वाला हूँ सब्लिमेशन पॉइंट, हाँ या ना? ये क्या है बताओ? सब्लिमेशन पॉइंट। और यहाँ पे जो प्रेशर है ये कौन सा है बताओ? पी वन। और ये प्रेशर कौन सा है? पी। और यहाँ पे ये पॉइंट ट्रिपल पॉइंट होता है जहाँ पे तीनों फेज मिलता है, इसको ओ बोलते हैं, और इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? सी। ये समझ आया? कोई दिक्कत? ठीक, इसी में हो जाएगा, घबराइए मत, इसलिए मैं बोल भी रहा था। इसको पकड़ो यहाँ से और इसके थोड़े से कलर वलर चेंज कर लेते हैं हम लोग। हम्म, क्या हुआ? इस पे आ जाओ सरकार आप, ठीक है ठीक है। और आपको क्या करना है, फिर इसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे आप आ जाओ। क्या कुछ दिखा? बताओ क्या दिखा? इस प्रेशर पे, अब ये प्रेशर कुछ अलग है, ये P1 है, ये P2 है, तो यहाँ पे आप P3 कर सकते हो, P4 कर सकते हो, हाँ या ना? ठीक है, वैसे ही आप एक कोई दूसरा प्रेशर ले लो, ऐसे कुछ कर लो, इस प्रेशर पे आ जाओ, तो यहाँ जो आपको ये मिलेगा ये तो अलग मिलेगा बॉइलिंग पॉइंट, है ना बोलो। तो अब जो है सो कि आ, हम लोगों का, या यहाँ पे एस पी लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब्लिमेशन पॉइंट मैं टेम्परेचर बोलता हूँ, यहाँ पे टी वन है, यहाँ पे टी टू है, इधर टी थ्री टी फोर कर लेंगे, और यहाँ पे मैं इसको टी फाइव कर लेता हूँ और टी सिक्स कर लेता हूँ। ठीक है, ये रहा पी वन, ये रहा पी टू, इस प्रेशर को मैं पी फाइव कर लेता हूँ और इसको क्या कर लेता हूँ, पी सिक्स। इसका क्या मतलब कि जब प्रेशर पी फाइव है तो बॉइलिंग पॉइंट कितना है, टी फाइव। जब प्रेशर पी सिक्स है तो बॉइलिंग पॉइंट कितना है, टी सिक्स है। आई बात समझ में? हाँ, ये लिखना जरूरी है कि ये दोनों पॉइंट किसको बता रहे हैं, बॉइलिंग पॉइंट। ये दोनों टेम्परेचर किसको बता रहे हैं, सब्लिमेशन पॉइंट। आया समझ में? ये कर्व हमारा कौन सा है, ओ ए है। ये कौन सा था, ओ बी था। आया समझ में? ऐसे ही दो लाइन इसमें और ड्रॉ कर सकते हैं।
बोलो हाँ या ना? ये समझ आया? अब ये थोड़ा सा ऐसे जा रहा है तो इसी में थोड़ा सा ये आ जाएगा तो हो सकता है, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखना कि ऐसे ही आपको ड्रॉ करने हैं। तो इसके लिए हो सकता है आप अलग से भी बना सकते हो, मैं इसी में कर देता हूँ, मेरे पास तो अलग अलग रंग है, आप अपना देख लेना, ठीक है। चलो करो, बनाओ, शुरू हो जाइए। ये प्रेशर है पी थ्री और यहाँ जो प्रेशर है हम लोगों का वो है पी फोर। मैं अंदर लिख देता हूँ, जगह है नहीं। और यहाँ जो ये दोनों टेम्परेचर हैं, इधर साइड में लिख देता हूँ, ये टी थ्री बता रहा है और ये टेम्परेचर कौन सा है, तो टी थ्री और टी फोर किसको बता रहे हैं बताओगे? मेल्टिंग पॉइंट को। वेरी गुड, बहुत अच्छे। ये आप बना सकते हो डायग्राम। तो ओ ए कर्व हमें बताता है बॉइलिंग पॉइंट के वेरिएशन को प्रेशर के साथ, वो भी बताता है मेल्टिंग पॉइंट के वेरिएशन को, और ओ सी बताता है सब्लिमेशन पॉइंट के वेरिएशन को। हम्म, तो ये आते हैं लास्ट, आगे बढ़ते हैं। Point O is triple point. बिंदु ओ को हम लोग क्या कहते हैं? त्रिक बिंदु। क्या कहते हैं? क्यों कहते हैं त्रिक बिंदु? तीन, तीनों अवस्थाएं जो है सो कि इस पॉइंट पे हमको देखने को मिल जाती हैं। कौन से पॉइंट पे बताओ? हाँ, इस वाले पॉइंट पे जो अभी था ना आया हुआ, ये वाला, इस पॉइंट पे हमको देखो यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे एक प्रेशर वाला एक्सिस ड्रॉ करोगे तो इस प्रेशर और इस टेम्परेचर पे इधर सॉलिड फेज भी है, लिक्विड फेज भी है और गैसियस फेज भी है, तीनों। तो इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं त्रिक बिंदु, ट्रिपल पॉइंट, ठीक है।
आगे, अब यहाँ से थोड़ा सा और बारीकी से ध्यान देना। O A curve tells us about variation of vapor pressure of liquid with temperature. जो ओ ए था वो आपको बताता था बॉइलिंग पॉइंट के वेरिएशन को, बताता था कि नहीं? लेकिन यही ओ ए कर्व एक और इंफॉर्मेशन देता है जो बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, और वो ये है कि ओ ए कर्व टेल्स अस, ये ओ ए कर्व हमें बताता है अबाउट किसके वेरिएशन के बारे में, vapour pressure of liquid with temperature. ताप के साथ ये बताता है जैसो कि, अ, जो लिक्विड का वेपर प्रेशर है उसके वेरिएशन को बताता है। कैसे? थोड़ा सा सोचो, दिमाग पे जोर डालो, दिखेगा। दिखाता हूँ। सिर्फ मैं ओ ए बनाता हूँ, बाकी सब छोड़ देता हूँ, ठीक है। ऐसे मैंने बना दिया, यहाँ पर ओ है और यहाँ पर ए है। और इधर ना प्रैक्टिकल फील करने के लिए मैं क्या करता हूँ, एक यहाँ पे कंटेनर में, बर्तन में पानी ले लेता हूँ, यहाँ पर मैं पिस्टन लगा देता हूँ। अब सोच के देखो, मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ 373 केल्विन टेम्परेचर, ऊपर से मैं प्रेशर लगा रहा हूँ 1 एटीएम का, क्या बोलो, 1 एटीएम का। तो 373 केल्विन पे अंदर का भी प्रेशर कितने का होता है, 1 एटीएम का, ठीक है। ये बैलेंस होगा ना तो पिस्टन ऊपर जाएगा ना नीचे आएगा, दोनों तरफ से प्रेशर बराबर लड़ रहे हैं, टेम्परेचर 373 केल्विन है, कहानी यहीं पे रुकी रहेगी, ठीक। तो यहाँ पे अब इसी को ग्राफ में अगर मैं प्लॉट करूँ तो मान लो कि ये टेम्परेचर है 373 केल्विन और ये प्रेशर है हम लोगों का 1 एटीएम, सपोज करो। इसी चीज़ को मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखो। और जिस टेम्परेचर पे इसका जो यहाँ वेपर्स बना होगा, वेपर प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर के बराबर हो जाता है, उसी को तो बॉइलिंग पॉइंट कहते हो। ये इसका क्या है बोलो, बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। अब एक चीज बताना मेरे को कि अगर यहाँ पे जो है सो कि हम इसको यहाँ ऊपर से जो एक्सटर्नल प्रेशर है उसको बढ़ा दें, 1 एटीएम से कर दे 1.5 एटीएम का प्रेशर कर दें, तो क्या होगा, ये जो वेपर्स बने हो तो खत्म हो जाएँगे। तो सीधा मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे इसके बॉइलिंग पॉइंट को बढ़ाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे और हीट करना पड़ेगा और टेम्परेचर को 373 प्लस करना पड़ेगा, आगे ले जाना पड़ेगा। तो 373 से मुझे आगे ले जाना पड़ेगा, जो भी टेम्परेचर करना पड़ेगा, मैं उसको T1 कह रहा हूँ, लेकिन ये T1 373 से ज़्यादा है और मैं इसको हीट करते गया, टेम्परेचर बढ़ते गए, एक टेम्परेचर तो आएगा ना जिस पर जो 1.5 एटीएम ऊपर से मैंने एक्सटर्नल प्रेशर किया था उसके बराबर यहाँ का वेपर प्रेशर हो जाए।
तो ये टेम्परेचर भी उस टाइम पे क्या कहलाएगा? बॉइलिंग पॉइंट कहलाएगा। अरे बोलो हाँ या ना। तो बेसिकली आप ध्यान से सोचो कि जब भी बॉइलिंग पॉइंट होगा, वो चाहे 373 केल्विन हो या 374 हो, 374 हो, 375 हो, 376 हो, उस सिचुएशन में हमेशा जो वेपर प्रेशर है एक्सटर्नल प्रेशर के बराबर रह रहा है। डेफिनेशन ही तो यही था। तो अगर हम लोग ये कह रहे हैं कि ये हम लोगों का ये पॉइंट हम लोगों का बॉइलिंग पॉइंट को बता रहा है, तो ये जो प्रेशर है, अगर ये एक्सटर्नल प्रेशर है और ये बॉइलिंग पॉइंट है, तो बताओ ना ये एक्सटर्नल प्रेशर इसके, अगर ये बॉइलिंग पॉइंट है तो एक्सटर्नल प्रेशर ही, यही प्रेशर उसके अंदर का वेपर प्रेशर नहीं होगा क्या? आप सोच के देखो, मैं कह रहा हूं जैसे कि टेम्परेचर आपने बढ़ा दिया, तो जैसे ही इसका टेम्परेचर आप बढ़ाओगे तो अंदर का वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, और बढ़ेगा तो फिर तो पिस्टन ऊपर जाने लगेगा। लेकिन अगर आप बॉइलिंग पॉइंट चाहते हो तो अंदर का वेपर प्रेशर बढ़ेगा तो ऊपर से पिस्टन का प्रेशर बढ़ा दो, जैसे ही दोनों इक्वल होंगे उसको क्या बोलोगे? बॉइलिंग पॉइंट। तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर आपका क्या होगा? वेपर प्रेशर बढ़ेगा, एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ा दो, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा? ज़्यादा हो जाएगा। यानी ऐसा कुछ, मतलब ये जो कर्व है ना, ये जो कर्व है ना, ये बॉइलिंग पॉइंट के वेरिएशन को तो बताता ही है, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट एक्चुअल में किस टेम्परेचर को कहते हो? उस टेम्परेचर को कहते हो जब वेपर प्रेशर और एक्सटर्नल प्रेशर बराबर होते हैं। तो याद रखना ये जो एक्सिस होता है ये एक्सटर्नल प्रेशर के साथ साथ जो लिक्विड का वेपर प्रेशर होगा उसका भी इंफॉर्मेशन देता है। आई बात समझ में? जैसे मैंने आपसे पूछा कि बताओ इस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर पे वाटर का वेपर प्रेशर बताओ, जल का वाष्प दाब बताओ, तो आपको इसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे जाना है और यहाँ पे ये वाला लाइन पे आ जाना है, ये हो जाएगा क्या? Vapour pressure. सर सर ये तो बॉइलिंग पॉइंट था टेम्परेचर। अरे भाई ये बॉइलिंग पॉइंट था ना, तो यार बॉइलिंग पॉइंट कौन सा टेम्परेचर होता है? जिस टेम्परेचर पे एक्सटर्नल प्रेशर और इंटरनल वेपर प्रेशर दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो अगर इस टेम्परेचर पे एक्सटर्नल प्रेशर ये है तो इस लिक्विड का वेपर प्रेशर भी यही होगा दोस्त। सोचो हाँ या ना, ये बात समझ में आई? ठीक है, तो ये जो आपका कर्व है बॉइलिंग पॉइंट के वेरिएशन के साथ साथ यही बताता है कि टेम्परेचर के साथ वेपर प्रेशर कैसे वेरी करता है। टेम्परेचर बढ़ेगा वेपर प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा वेपर प्रेशर बढ़ेगा। आई बात समझ में? बस ये है। OC curve tells us about variation of vapor pressure of solid with temperature. ये भी ओसी एक और इंफॉर्मेशन देता है। जैसे यहाँ पे हम लोगों का वेपर प्रेशर ऑफ ये क्या दे रहा है? लिक्विड का बता रहा है। वैसे ही जो ओसी था, कौन सा ओसी कर्व? ये वाला, ये वाला, इधर वाला। यहाँ क्या है सोच के देखो, ये लिक्विड से कहाँ जा रहा है? गैसियस फेज में, लिक्विड से गैसियस फेज में। और यहाँ कहाँ से जा रहा है? इधर मत आना, इधर मेल्टिंग पॉइंट है। ये सॉलिड से गैसियस फेज में। तो सॉलिड के भी कुछ वेपर प्रेशर होते, मैंने एक बार जिक्र किया था हल्का सा, याद है आपको?
याद है आपको? तो ये जो है सो कि ये सॉलिड फ़ेज़ में जो वो चीज़ होगा तो ये सोच के देखो कि इस टेम्परेचर पे, सॉरी इस प्रेशर पे और इस टेम्परेचर पे क्या हो रहा है ये? ये सीधे सॉलिड से कहाँ जा रहा है? गैस में जा रहा है। तो यहाँ भी सॉलिड के ऊपर जब वेपर बनता होगा तो उसका भी तो वेपर प्रेशर होगा। अरे बोलो आया ना। ठीक है? तो क्या होगा? ये भी हम लोगों को बता रहा है, ये जो ओसी कर्व है, ये बता रहा है सॉलिड का वेपर प्रेशर। किसका बता रहा है? सॉलिड का। यहाँ ये ये क्या बता रहा है? ये इस कर्व का कोई पॉइंट लोगे तो लिक्विड का वेपर प्रेशर बताएगा कि इस टेम्परेचर पे लिक्विड का वेपर प्रेशर ये है, लेकिन ये कर्व आप लोगे तो इस टेम्परेचर पे ये बताएगा कि सॉलिड का वेपर प्रेशर क्या है। अगले वाले टेम्परेचर पे सॉलिड का वेपर प्रेशर क्या है, इस टेम्परेचर पे सॉलिड का वेपर प्रेशर क्या है। आई बात समझ में? तो ये कर्व लोगे तो पता चलेगा सॉलिड का वेपर प्रेशर, ये कर्व लोगे तो लिक्विड का वेपर प्रेशर, और ये लोगे तो किसी का नहीं। आई बात समझ में? अरे भाई ये सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हैं, यहाँ मेल्टिंग पॉइंट डिफाइन होगा, यहाँ वेपर्स थोड़ी है, एक ठोस है एक द्रव है। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? तो ये ध्यान रखना है, तो इसको थोड़ा सा आप नोट कर लें। आया मैं तो यहाँ आप लिखना बिंदु ओ त्रिक बिंदु को दर्शाता है जिस पर पदार्थ की तीनों अवस्था मिलती है। ठीक है, ट्रिपल पॉइंट टेम्परेचर प्रेशर का वो कॉम्बिनेशन होता है जहाँ पे किसी भी सब्सटेंस का लिक्विड फेज, गैसियस फेज और सॉलिड फेज तीनों मिलता है। ठीक है, ओ ए वक्र ताप के ताप के साथ द्रव के, तो मैं थोड़ा सा ना यहाँ पे कलर चेंज कर देता हूँ वरना आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। ओ ए वक्र ताप के, ओ ए वक्र ताप के साथ द्रव के, द्रव के वाष्प द्रव के वाष्प दाब के परिवर्तन को बताता है।
के बाद कौन है? ये है। अच्छा यहाँ तो जगह था ही, मैं इसमें भी तो लिख सकता था। कहाँ दिमाग रहता है मेरा। ओसी वक्र ताप के साथ ठोस के वाष्प दाब के परिवर्तन को बताता है। बाकी यहाँ से उठाइए। ठीक, इसके हेल्प से ना हम लोग ये आगे प्रूफ कर लेंगे। इसके बाद तो फिर तीसरा Colligative Properties आ जाएगा। लेकिन यहीं से ये जो आपने चीज़ समझा ना, ठीक है, यहीं से आप प्रूफ कर सकते हो जो हमने अभी पढ़ा है। थोड़ा सा देखो, मैं हल्का सा एक बार कर देता हूँ कि कल मैं जब करूँगा ना इसको आपको पढ़ाऊँगा तो फिर आपको बड़ा आसान लगेगा नोट करने में। ये टेम्परेचर एक्सिस है और ये प्रेशर एक्सिस है, ध्यान से देखना, जल्दी से करने वाला हूँ, बस नोट नहीं करना है इसको, एक बार समझना है बस। ये हम लोगों का कौन सा कर्व है, ओसी वाला था, ये है एक, और उसके बाद ये था ना, ये रहा हम लोगों का कौन सा, ओ ए ये वाला, ओ बी ये वाला। अब देखो साथ साथ इस फेज के साथ आप क्या करना, इधर एक सॉल्यूशन बना लेना और जो चीज़ यहाँ कर रहे हो उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे दिमाग लगाते जाना, दिमाग खुला रखना। यहाँ पे है पानी, क्या है बोलो, ठीक है, इसमें इसके ऊपर लगा दिया हमने पिस्टन और ऊपर से एक एक्सटर्नल प्रेशर है। शुरू में पहले जो प्रेशर हमने लगाया वो वन एटीएम का, इसका जो टेम्परेचर है 373 केल्विन का। आपको पता है इस टेम्परेचर पे इसके कुछ वेपर्स होते हैं, अगर ऊपर से प्रेशर वन एटीएम का है तो ज़्यादा कर दोगे फिर तो उसको बैठा देगा, इसको लिक्विड में कन्वर्ट कर देगा, जानते हो आप ये। तो अंदर का भी जो वेपर प्रेशर होता है वो कितने का होता है, वन एटीएम का। और इस टेम्परेचर को आप कह सकते हो बॉइलिंग पॉइंट। क्या कह सकते हो, क्या कह सकते हो? ये प्योर फॉर्म में है, ध्यान से सुनना, प्योर फॉर्म में है तो बॉइलिंग पॉइंट को मैं टी से दिखा रहा हूँ, बी लिख देता हूँ, प्योर फॉर्म में है तो नॉट लगा देता हूँ। क्लियर है सबको, समझ में आया? अब ध्यान से सुनना, अब होता है खेल शुरू। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, सॉल्यूट डालता हूँ। क्या डालता हूँ, सॉल्यूट। और वो सॉल्यूट मैंने डाला NaCl।
ठीक है, एक मोल NaCl डाल दिया। ध्यान से सुनना, ऊपर से प्रेशर वन एटीएम का अब भी है, मैंने सब कुछ वही रखा, टेम्परेचर भी वही था, प्रेशर भी एक्सटर्नल वही था, मैंने बस सॉल्यूट ऐड किया। जैसे सॉल्यूट ऐड करोगे बताओ क्या चेंज होगा? टेम्परेचर वही है, एक्सटर्नल प्रेशर वही है, जैसे ही सॉल्यूट डालोगे आपको पता है सॉल्यूट के डालने से जो वेपर प्रेशर होता है उसमें चेंज आता है। अरे हाँ ना बोलो, आता है कि नहीं आता है? आप नहीं आता है तो पहला क्या पढ़े थे? लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, याद आया? तो क्या पढ़े थे? पी नॉट माइनस पढ़े थे ना, तो इसके वेपर प्रेशर में लोअरिंग आता है भाई। अब आप चाहते हो अगर ये लोअर हो गया, अगर ये कम हो गया तो ये टेम्परेचर तो बॉइलिंग पॉइंट होगा नहीं, तो अब इसको आप हिट करोगे, हिट करोगे तो वेपर्स का प्रेशर फिर बढ़ेगा, इसके वन एटीएम के तब बराबर होगा, तो टेम्परेचर टीवी नॉट से मैं कर देता हूँ टी वन। क्या करता हूँ? टी वन। तो ध्यान से सुनना, अगर मैं इसको पहले वाले सिचुएशन को अगर इस ग्राफ में प्लॉट करूं, यहां समझने की कोशिश करूं, ध्यान से देखना, तो मान लो इस ग्राफ को मुझे पकड़ना है, इसको, इसका कोई काम नहीं है अभी, इसका कोई काम नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा देर के लिए मिटा देता हूँ। बस मैंने बनाया शुरू से कि आपको समझ में आए, ठीक है। इसको मैं यहाँ से पकड़ता हूँ, ये रहने दे क्या फिर, नहीं, नहीं भी रहने दोगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ लेके आ जाता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों का ये पॉइंट कौन सा है, ओ है, ठीक है। अब मुझे बताओगे अगर मेरे पास पहला प्रेशर था वन एटीएम का, नोट नहीं करना, बस दिमाग चलाना है। अगर प्रेशर है यहाँ पे वन एटीएम का, तो जल्दी से बताओ ये टेम्परेचर, और वो प्योर वाटर है तो ये टेम्परेचर जल्दी बताओ कितना होगा, जल्दी बोलो, 373 केल्विन। क्लियर? अगर मैंने उसके अंदर सॉल्यूट डाल दिया तो एक्सटर्नल प्रेशर तो वही रहा, लेकिन वेपर प्रेशर तो घट गया होगा, तो भैया ये तो गड़बड़ हो गया। तो मैं चाहता हूं कि फिर से वेपर प्रेशर वन एटीएम हो जाए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। तो टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो टी वन किया था मैंने, और टी वन इससे क्या है, ज्यादा है, बोलो हाँ या ना। तो अगली बार अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तब इसका वेपर प्रेशर वन एटीएम के बराबर होगा। इसका मतलब क्या है, वो जो करस्पॉन्डिंग पॉइंट मिलेगा वो कहीं इधर मिलेगा, और ये जो ग्राफ होगा ना वो कुछ यहां ना रह करके ये ग्राफ कुछ ऐसे हो जाएगा। ये बात आपको समझना पड़ेगा, ये ग्राफ कुछ ऐसा हो जाएगा ये। और ये किसका था, ये प्योर सॉल्वेंट का था। किसका ग्राफ था, जब वो वाटर अकेला था, प्योर था, तो ये तब का ग्राफ है। लेकिन ये तब का ग्राफ है जब उसके अंदर आपने सॉल्यूट मिला दिया है, यानी ये सॉल्यूशन बन चुका है और हमने ये पहला सॉल्यूशन बनाया है, ठीक है। अच्छा, यहां भी सोच सकते हो, यहां भी सोच सकते हो कि टेम्परेचर 373 था, प्योर जब था तो प्रेशर 1 एटीएम पे वेपर प्रेशर भी 1 एटीएम था, लेकिन जैसे उसके अंदर कुछ आपने डाला, ध्यान से देखो टेम्परेचर वही है, लेकिन प्रेशर देखो कहाँ आ गया, नीचे आ गया।
अरे बोलो हाँ या ना? तो वेपर प्रेशर घटता है कि नहीं घटता है? घट जाता है। एक्सटर्नल प्रेशर आप वन एटीएम लगा के रखो तो आप चाहते हो कि ये वेपर प्रेशर बढ़ के फिर वहां तक चला जाए, तो क्या करना पड़ेगा? हीट करना पड़ेगा। हीट, ये बात आपको समझ में आई? समझ में आया? तो अगर एक्सटर्नल प्रेशर और वेपर प्रेशर अगर बराबर होंगे तो आगे के टेम्परेचर पे होंगे तो वो पॉइंट कहीं इधर मिलेगा। अरे बोलो हाँ या ना? तो ये ग्राफ अब यहाँ ना रह करके ये ग्राफ कुछ ऐसे हो जाएगा। ये कुछ समझ में आया? कोई दिक्कत? फिर वैसे ही सोचो, अगर मैं इसमें और मिला दूं, एक तीसरा सॉल्यूशन बनाता हूं, तीसरा दूस, मतलब सॉरी दूसरा सॉल्यूशन, पहले प्योर सॉल्वेंट था, मैंने एक सॉल्यूशन बनाया, एक और बनाता हूं, फिर क्या होगा जल्दी से बताना। ये ग्राफ कुछ ऐसे हो जाएगा। अब टाइम मत लगाना भाई मेरे, क्योंकि और डालोगे ना, कोई और सॉल्यूशन बनाओगे इसके अंदर सॉल्यूट और डाल करके, तो फिर प्रेशर और घटेगा, और घटेगा तो उसको और हिट करने पड़ेंगे। आई बात समझ में? तो पहले ये T1 पर, फिर से इसका T1 temperature पे जब वेपर प्रेशर वन एटीएम के हो गया था, अब T1 पे फिर से नहीं रह जाएगा, क्या करना पड़ेगा? एक्सटर्नल प्रेशर तो वन एटीएम का था वही रह जाएगा, लेकिन आपको टेम्परेचर फिर से क्या करना पड़ेगा? और बढ़ाना पड़ेगा। तो ये रहा T1, ये रहा, आया समझ में? ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, कोई दिक्कत? तो जैसे जैसे सॉल्यूट आप डिजोल्व करते जाओगे, ये ग्राफ ऐसे कुछ शिफ्ट होता जाएगा। समझ आया? ठीक है, कल यहीं से शुरू करेंगे, रहने देते हैं।